हेलो दोस्तों, मैं हूं yogesh gupta और एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे grand vitara के बारे में और वेरिएंट की बात करें ना तो ये आपका जीटा वेरिएंट है और ब्लू कलर में आपको ये देखने को मिलता है। मैनुअल वाला वेरिएंट है। अगर आप चाहो तो ये आपको ऑटोमेटिक में भी ये कार देखने को मिलती है और पेट्रोल और सी एन जी साथ ही साथ हाइब्रिड का ऑप्शन भी आपको grand vitara में देखने को मिलता है दोस्तों। टोटल छह सात कलर ऑप्शन आपको इस कार में देखने को मिलते हैं जो मैं आपको स्क्रीन पे फ्लैश कर दूंगा दोस्तों। प्राइस की बात करें तो चौदह लाख इस वेरिएंट का एक्स शोरूम प्राइस है, सोलह लाख सत्रह हजार ऑन रोड जाता है ग्वालियर सिटी में। और फिलहाल मैं हूँ निकुंज मोटर ग्वालियर में। अगर आप कार की डिलीवरी जल्दी चाहते हैं तो आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं, सारे डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दे रहा हूँ दोस्तों। शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो कुछ इस तरह की फ्रंट प्रोफाइल, लेकिन उससे पहले तो यार चाबी देख लो भाई। लॉक अनलॉक का बटन मिलता है, स्मार्ट कीज आपको यहाँ देखने को मिलती है। यहाँ पे देख लो लिखा भी है grand vitara zeta blue. आगे आपको सुजुकी का लोगो देखने को मिलता है, क्रोम की आपको मोटी सी स्ट्रिप यहाँ ऑफर करी जाती है और नंबर प्लेट की यहाँ पोजीशन है। जो लोअर ग्रिल है वो आपकी मैट ब्लैक फिनिश में है, ऊपर वाली ग्रिल आपकी ग्लॉसी में है। सिल्वर कलर में आपको स्किड प्लेट देखने को मिलती है और दो सौ दस एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको यहाँ देखने को मिलता है दोस्तों। अगर एक आप अच्छी कार चाहते हैं ना जो लुक्स में भी अच्छी हो, माइलेज भी अच्छा निकाल के दे, तो आपको बिल्कुल इसकी तरफ जाना चाहिए, क्योंकि ये कार आपको इक्कीस का माइलेज निकाल के देती है, क्योंकि इसमें आपको माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी ऑफर करी जाती है दोस्तों। बाकी लाइट सेटअप की बात करी जाए तो आप देख लीजिए, आपको यही L E D D R Ls offer किए जाते हैं, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे। फ्रंट में आपको पूरा एल ई डी प्रोजेक्टर का हेडलैम्प्स का सेटअप मिलता है, टो हुक की पोजीशन मिलती है। फ्रंट में कोई भी पार्किंग सेंसर और कैमरा वगैरह आपको यहाँ फ्रंट प्रोफाइल में नहीं मिलेगा दोस्तों। वहीं ऊपर आ जाएंगे तो कुछ इस तरह से आपको बोनेट मिलता है। सेम आपका समझ लीजिए सेल्टोस क्रेटा उसी साइज का बोनेट मिलेगा। ऑब्वियसली आपकी कॉम्पैक्ट एस यू वी साइज में आपको ये गाड़ी देखने को मिलती है। Four three four five M M की पूरी लंबाई आपको यहाँ मिलती है दोस्तों। ऊपर आपको देख लीजिए नॉर्मल वाले वाइपर्स हैं, रेन सेंसिंग का कोई भी सिस्टम आपको नहीं मिलता है। छत पे रूफ रेल नहीं है, लेकिन अगर आप रूफ रेल्स लगा लेंगे तो मजा ही आ जाएगा। बॉडी कलर में आपको यहाँ पे शार्क फिन एंटीना मिलता है दोस्तों। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के साइड प्रोफाइल की। तो ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है। क्रोम की स्ट्रिप आपको विंडो लाइन पे मिलती है जो यहाँ से लेकर लास्ट तक जाती है, यहाँ पे उठ के नहीं आती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्रोम की स्ट्रिप देखने को मिलेगी। मैट ब्लैक फिनिश में आपको यहाँ पिलर्स ऑफर किए जाते हैं। ऊपर रूफ रेल होती है ना तो मजा आया था, लेकिन आप चाहे तो आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। बॉडी कलर में आपको यहाँ पे डोर हैंडल्स देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ उस पर रिक्वेस्ट सेंसर है। पीछे का डोर हैंडल भी आपको यहाँ पे बॉडी कलर में देखने को मिलता है। ओ आर वी एम्स की बात करी जाए तो आपको बॉडी कलर में O R V Ms, turn indicators आपको ओ आर वी एम्स पे ही ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। अगर अंदर से चेक करे जाए तो ये आपका इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और retractable O R V Ms देखने को मिलते हैं दोस्तों। गेट को बंद कर लेते हैं और ये रही आपकी कंप्लीट साइड प्रोफाइल और नीचे कहीं पे भी आपको कोई भी क्रोम की स्ट्रिप हो गई या ब्लैक कलर की पट्टी हो गई, कुछ नहीं मिलता है साइड क्लैडिंग के नाम पे। टायर्स की बात करी जाए तो पहले व्हील आर्चेस पे नजर मार लीजिए। पतले व्हील आर्चेस आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। दो सौ पंद्रह साठ आर सत्रह इंचेस के ट्यूबलेस रेडियल टायर्स हैं। डुअल टोन में डायमंड कट अलॉयज आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। फ्रंट में आपको यहाँ पे डिस्क है, अपोलो के टायर्स है, टॉर्सन बीम वाला सस्पेंशन है। और पीछे जाएंगे तो रियर में भी आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक्स ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। और पीछे आपको मैकफर्सन स्ट्रट वाला सस्पेंशन देखने को मिलेगा गाइस। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे कंप्लीट साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है। एक बार बात कर ली जाए कार के रियर प्रोफाइल की, तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे रियर प्रोफाइल देखने को मिलेगी। पहले तो आपको यहाँ पे सुजुकी का लोगो, grand vitara की बैजिंग, रिवर्स पार्किंग कैमरा, दो आपको लाइटें हैं नंबर प्लेट इल्यूमिनेशन के लिए और वो आपकी हेलोजन में है। बाकी यहाँ पे आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं। आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर भी ऑफर किया जाता है। और जो आपका स्किड प्लेट है पीछे का सिल्वर कलर में आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। और कुछ इस तरह से कंप्लीट अंडर बॉडी, जहाँ पे आप टो हुक हो गया, सस्पेंशन हो गया और चेसी हो गया, साइलेंसर वगैरह की पोजीशन देख सकते हैं दोस्तों। वहीं आएंगे तो यहाँ पे आपको स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग देखने को मिलेगी। और ये वाली टेल लाइट पूरी ना यहाँ तक जलती है, अभी दिन में पता नहीं चल रहा है, ये वाली टेल लाइट यहाँ तक जलती है। बाकी नीचे आपको इंडिकेटर्स और रिफ्लेक्टर और रिवर्स लाइट आपको यहाँ कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी दोस्तों। ऊपर आ जाइए, आपको वाइपर डिफॉगर वॉशर की पोजीशन मिलती है। हाई माउंट स्टॉप लैम्प देखने को मिलता है। स्पॉयलर्स आपको कुछ इस तरह से इस साइज के स्पॉयलर्स मिलते हैं। थोड़े से और चौड़े स्पॉयलर्स होते तो मजा आता। बाकी साइड में देखेंगे तो ये वाली जो है ना आपको सिल्वर कलर में ये पट्टी देखने को मिलती है, जिसकी वजह से साइड प्रोफाइल आपकी एकदम बढ़िया हो जाती है दोस्तों। वहीं दूसरी तरफ आएंगे तो आप यहाँ पे फ्यूल लिड देख सकते हैं और ये भी पेट्रोल और सी एन जी मिलती है, लेकिन ये पेट्रोल वाला वेरिएंट है। यहाँ पे आपको पैंतालीस लीटर की फ्यूल की टंकी देखने को मिल जाती है दोस्तों। ठीक है, फिलहाल इसको बंद कर देते हैं। और अच्छी बात है कि दूसरी तरफ भी यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर ऑफर किया जाता है गाइस। तो कंप्लीट साइड प्रोफाइल हो गई। एक बार बात कर लेते हैं ना इसके बूट स्पेस की। तो बूट में आपको यहाँ पे सेंसर देखने को मिलता है, आपको बटन दबा के बूट खुल जाएगा। और कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे बूट मिलता है। तीन सौ तिहत्तर लीटर का आपको यहाँ पे बूट स्पेस ऑफर किया जाता है। और ये देख लीजिए, आपको यहाँ पे पार्सल ट्रे देखने को मिलती है और नीचे आपको ये रहा आपका बूट। लैंप की बात करी जाए तो आप देखिए यहाँ पे आपको ना एक लैंप हेलोजन मिलता है, मैनुअली ऑपरेट करना पड़ेगा। बारह वोल्ट का आपको सॉकेट भी मिलता है, ये अच्छी बात है। बाकी इधर आपको एक देख लीजिए ग्रोसरी हुक देखने को मिलता है। स्पेयर टायर की बात करी जाए तो यहाँ पे आपको स्पेयर टायर है और टायर का साइज की बात करी जाए तो आपका आर सेवनटीन दो सौ पंद्रह साठ आर सेवनटीन सत्रह इंच के tubeless radial tyre steel rim में देखने को मिलते हैं।
बाकी इमरजेंसी ट्रायंगल और ये सारा कुछ टूल किट वगैरह आपको यहाँ मिलता है दोस्तों। इसको बंद कर देते हैं। और अच्छी बात है एकदम फ्लैट बूट है, सामान निकालना और रखना बिल्कुल मस्त हो जाएगा, टेंशन नहीं होगी। रियर की जो सीट है सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में आपको यहाँ पे सीट देखने को मिलती है। और बाहर से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे कंप्लीट इंटीरियर और डैशबोर्ड देखने को मिलेगा दोस्तों। और यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिलता है, इसकी मदद से आप इसको बंद कर सकते हैं, ये ऐसे बंद हो जाएगा। तो ये हो गई कंप्लीट आपकी एक्सटीरियर। अब चलते हैं एक बार गाड़ी के अंदर। डोर हैंडल पे आप देख सकते हैं बॉडी कलर में door handles with request sensor offer किए जाते हैं। इसको खोलते हैं, सेम आपको यहाँ पे डोर पैनल डुअल टोन में देखने को मिलता है। ये कलर देख सकते हैं, थोड़ा सा पर्पल शेड में आपको ये मिलेगा और यहाँ पे ये भी पर्पल है और ये और ये सॉफ्ट है, ये हार्ड है। बॉटल होल्डर देखने को मिलता है, अम्ब्रेला होल्डर ऐसा सच नहीं है, लेकिन आप अम्ब्रेला बड़े आराम से यहाँ रख पाएंगे दोस्तों। बाकी आपको स्पीकर्स की प्लेसमेंट, टोटल आपको चार स्पीकर दो ट्वीटर का सेट इस कार में मिलता है, तो म्यूजिक का भी कोई टेंशन नहीं है। और यहाँ पे देख लीजिए पावर विंडो के कंट्रोल, ये वाला पूरा पोर्शन आपको ग्लॉस में मिलता है, लॉक अनलॉक, और ये आपके ओ आर वी एम्स के कंट्रोल, और ये आपको रिट्रैक्ट करने के लिए पीछे की विंडो इससे लॉक होती है। क्रोम में आपको ये वाला हैंडल है और डोर ओपनर सिल्वर कलर का आप देखिए यहाँ पे यूज देख पाएंगे, और ये पोर्शन पूरा आपको हार्ड मिलता है। यहाँ पे आपको ट्वीटर की प्लेसमेंट है दोस्तों। सीट्स की बात करें तो आपको यहाँ पे मैनुअल एडजस्टमेंट पर ड्राइवर सीट्स ऑफर करी जाती हैं, कोई भी वेंटिलेशन वगैरह और ये सब वगैरह चीज़ें नहीं मिलती हैं। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में आपको पूरी ये सीट्स देखने को मिलेगी, डुअल टोन में है, ब्लैक और पर्पलिश टोन है, पर्पल और ब्राउन मिक्स करें तो उस तरह का टोन आएगा। और यहाँ पे आपको पूरा देख लो, लंबर सपोर्ट बहुत बढ़िया है, आप बैठोगे ना चिपक के बैठोगे एकदम। फ्रंट में आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं। नीचे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पे देख लीजिए एक्सेलेटर, ब्रेक और clutch, dead pedal, fuel lid opener, engine bay opener, साथ में आपका हेडलाइट लेवलर मिलता है। ये रहा आपका इग्निशन का स्विच, और किनारे किनारे क्रोम का एसेंट है। ये पोर्शन ना आपको सॉफ्ट में देखने को मिलता है, ठीक है, ये ये सॉफ्ट है। बाकी ऊपर ये रहा ए सी के वेंट्स, उसका ये आपका कंट्रोलर, एयर फ्लो कंट्रोल कर सकते हैं। बाहर से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको डैशबोर्ड देखने को मिलता है दोस्तों। चलिए गाड़ी के अंदर चलते हैं। जब आप गाड़ी के अंदर बैठेंगे तो देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको कंप्लीट डैशबोर्ड देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे आपको नौ इंचेस की स्क्रीन देखने को मिलती है, एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले ये स्क्रीन सपोर्ट करती है। और रिवर्स कैमरे की एक बार मैं ना आपको क्वालिटी दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे रिवर्स कैमरे की क्वालिटी मिलेगी। गाइडलाइंस आपको एडेप्टिव नहीं है, मतलब स्टीयरिंग के साथ मूव नहीं होती है, लेकिन रेंज मार्कर वगैरह आपको यहाँ दिए गए हैं। चार चार रिवर्स पार्किंग सेंसर भी कंपनी प्रोवाइड करती है दोस्तों। बाकी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ये वाला पूरा पोर्शन आपको यहाँ देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको ए सी के वेंट्स ऑफर किए जाते हैं, साथ ही साथ हजार्ड की लाइट है। नीचे आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक ए सी देखने को मिलता है गाइस। वही थोड़ा नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको सारे स्विचेस वगैरह देखने को मिलेंगे जो थोड़ा सा क्रोम एसेंट में ऑफर किए जाते हैं। बीच में छोटी सी स्क्रीन है, ये देखो टॉगल स्विच है, इससे आप बढ़ा कम कर सकते हो एयर फ्लो, और यहाँ से टेम्परेचर कम ज्यादा कर सकते हो।
बाकी नीचे आपको ट्रैक्शन ऑफ करने के लिए engine idle start stop switch, बारह वोल्ट का सॉकेट, यहाँ पे आपको एक यू एस बी पोर्ट, थोड़ा सा स्पेस मिलता है, five speed manual gear box, यहाँ पे आपको दो कप होल्डर देखने को मिलते हैं, पानी की बोतल रखी हुई है, मैनुअल हैंड ब्रेक्स है, आर्म रेस्ट आपका सॉफ्ट टच में है, स्लाइडिंग भी है और इसके अंदर स्पेस भी है। ठीक, सीट्स मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, ग्लव बॉक्स दिखाता हूँ, कुछ इस साइज का ग्लव बॉक्स आपको यहाँ मिलता है दोस्तों। और डैशबोर्ड पर अगर एक बार नजर मार ले तो ट्रिपल टोन में डैशबोर्ड है, black colour hard, silver colour hard और ये वाला पोर्शन आपका सॉफ्ट टच में है, ब्राउन लेदर में आपको ये देखने को मिलता है। पर्पल और ब्राउन मिक्स किया गया है इसमें, ठीक। और ए सी के वेंट्स आपको यहाँ मिलते हैं और वहां मिलते हैं और दोनों का ना ऊपर ग्लॉस में देखने को मिलता है। डैशबोर्ड आपको पूरा हार्ड मिलेगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करी जाए तो आपको यहाँ पे सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है दोस्तों। बाकी इधर लेफ्ट राइट में R P M meter, right side में स्पीडोमीटर, एवरेज फ्यूल इकोनॉमी वगैरह सब कुछ आपको बीच में दिखाएगा। ये आपको लगभग चार इंच की तीन इंच की डिस्प्ले बीच में मान लीजिए आपको लगभग मिलती है। स्टीयरिंग कॉलम आपको राउंड बॉटम देखने को मिलेगा, सुजुकी का लोगो ऑफर किया जाता है। बाकी लेफ्ट साइड में देखेंगे तो आपको यहाँ पे सारे इंफोटेनमेंट स्क्रीन से related control, volume plus minus करना हो, म्यूट करना हो, मोड चेंज करना हो, यहाँ से होगा। राइट साइड में आपको क्रूज कंट्रोल भी देखने को मिलता है दोस्तों। बीच में सुजुकी का लोगो और यहाँ पे आपको देखो हॉर्न की प्लेसमेंट है, एयरबैग की बैजिंग है, कुछ इस तरह से हॉर्न बजता है। बाकी इधर फोन रिसीव करने के लिए, कट करने के लिए और वॉइस फंक्शन आपको यहाँ देखने को मिलता है दोस्तों। बाकी इधर देख लीजिए हेडलाइट्स ऑटोमेटिक मिलती हैं, वाइपर्स आपको यहाँ ऑटोमेटिक नहीं मिलते हैं दोस्तों। स्टीयरिंग कॉलम की बात करी जाए तो आपको यहाँ पे टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों सपोर्ट इस वेरिएंट में मिलता है गाइस। और ये देख लीजिए कुछ इस तरह से अगर साइड से देखेंगे तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस तरह से दिखेगा, काफी बढ़िया लगता है। ऊपर आपको यहाँ पे वैनिटी मिरर ड्राइवर साइड में मिलेगा और लाइट भी मिलेगी, बहुत बढ़िया। इधर भी आपको लाइट और वैनिटी मिरर दोनों मिलता है। ऑटोमेटिक आपको यहाँ पे I R V S मिलता है, ऑटो डिमिंग फंक्शन के साथ है। इधर आपको sun glasses holder, cabin light आपको हेलोजन में देखने को मिलती है, माइक्रोफोन की प्लेसमेंट है। सनरूफ आपको यहाँ नहीं मिलेगी। बाकी देख लीजिए ग्रैब हैंडल, सॉफ्ट क्लोजिंग, ये रही आपकी सीट बेल्ट, इसको आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं दोस्तों। और इधर आपको कोई भी ग्रैब हैंडल नहीं मिलेगा गाइस, ठीक है। तो ये हो गया आपका कंप्लीट फ्रंट का डैशबोर्ड और कंसोल। कैसा लगा प्लीज एक बार कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अब चलते हैं एक बार सेकंड रो में, सेकंड रो के सिटिंग कंफर्ट की बात कर लेते हैं। सेकंड रो की बात करी जाए तो इस डोर पैनल पे आपको सेम डुअल टोन का इंटीरियर मिलता है। यहाँ पे आपको चाइल्ड लॉक का फीचर ऑफर किया जाता है। साथ ही साथ ये पोर्शन सॉफ्ट में है, ये भी सॉफ्ट है, ये हार्ड है। क्रोम का यूज यहाँ मिलेगा, पावर विंडो के कंट्रोल्स, ये पूरा पोर्शन ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिलता है दोस्तों। स्पीकर्स की प्लेसमेंट, पीछे भी आपको स्पीकर्स मिलते हैं, बॉटल होल्डर है, अम्ब्रेला आप यहाँ नहीं रख पाएंगे। अगर बाहर से देखेंगे तो यहाँ सेम आपको डुअल टोन में आपको यहाँ पे सीट कवर्स देखने को मिलेंगे। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में सीट्स हैं, ब्लैक और पर्पल कलर बोल सकते हैं।
और डार्क पर्पल है, बेसिकली ब्राउन और पर्पल मिक्स करेंगे तो ऐसा टोन आएगा। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में सीट्स देखने को मिलेंगी, तीन हेडरेस्ट मिलते हैं, तीनों एडजस्टेबल हैं, इनकी क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। बाकी तीनों पैसेंजर्स के लिए आपको यहाँ पे सीट बेल्ट और आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट आपको यहाँ देखने को मिलता है। ये देख लीजिए, ये सीट आप चाहें तो फोल्ड भी कर सकते हैं और रिक्लाइन एंगल देख लीजिए, ये रिक्लाइन एंगल आपको यहाँ इतना देखने को मिलता है। गाइस गाड़ी के अंदर बैठते हैं, जब आप गाड़ी के अंदर बैठेंगे तो सबसे पहले हम लेग रूम की बात करते हैं। सफिशिएंट लेग रूम और नी रूम मिलता है और थाई सपोर्ट में भी कोई कमी आपको यहाँ नहीं फील होती है। रियर में एसी के वेंट्स हैं, उसका एयर फ्लो कंट्रोल करने के लिए आपको देख लो एक यू एस बी पोर्ट और दूसरा टाइप सी पोर्ट यहाँ पे मिलता है दोस्तों। बाकी थोड़ा सा हम्प आपको यहाँ देखने को मिलेगा। और सेकंड रो से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको कंप्लीट डैशबोर्ड है, ऊपर लाइट है, लेकिन सेकंड रो में लाइट की बात करें तो आपको यहाँ मिलती है। इंडिविजुअल हेलोजन लाइट है, grab handles with coat hook hanger. दूसरी तरफ भी आपको हेलोजन में लाइट है, इधर ग्रैब हैंडल्स है, सॉफ्ट क्लोजिंग है, लेकिन इधर वो नहीं है आपका कोट हुक हैंगर। बीच वाले पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट यहाँ से निकल के आती है और ये रही आपकी पार्सल ट्रे। कुछ इस तरह से आपको कंप्लीट इंटीरियर देखने को मिलता है। ये इंटीरियर आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। यहाँ पे आपको मैगजीन होल्डर मिलता है, इधर भी आपको मैगजीन होल्डर मिलता है, तो वो सामान वामान रखना हो तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब एक बार बात कर लेते हैं इसके इंजन बे की। इस कार में आपको one four six two C C का बेसिकली मान के चला जाए तो वन पॉइंट फाइव लीटर का K fifteen C series engine देखने को मिलेगा, जो कि माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आपको देखने को मिलता है। एक सौ एक बी एच पी की पावर, एक सौ छत्तीस न्यूटन मीटर का आपको ये टॉर्क निकाल के देता है और इक्कीस पॉइंट एक एक के एम पी एल का माइलेज कंपनी क्लेम करती है दोस्तों। लेआउट की बात करी जाए तो आप देख ही सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे लेआउट ऑफर किया जाता है। बाकी डैम्पिंग वगैरह भी आपको देख लीजिए यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आपकी grand vitara का जीटा वेरिएंट कार। कैसी लगी प्लीज कमेंट में जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कार से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कॉल करके परेशान कर दीजिए, टेस्ट ड्राइव लीजिए और पसंद आती है तो गाड़ी खरीद भी सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी वीडियो देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।